जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम राकेश और इस फोन का नाम है Samsung Galaxy Z Flip 5 और साथ में ये तीन कवर है जिसमें कुछ यूनिकनेस भी है, डिफरेंस है कुछ, दिखाता हूँ क्या। प्लस मेरे पास थैंक्स, तो मेरे पास गैलेक्सी Z Flip 4 भी है। तो Unboxing initial Impression के साथ मैं इनमें डिफरेंसेस भी बताऊंगा आपको। बात करें अगर Z Flip 5 के बॉक्स की, तो मेरे पास है मिंट कलर बॉक्स के अंदर Flip 5 के साथ type C to type C cable, SIM ejector pin और कुछ डॉक्यूमेंट मिलने वाले हैं। चार्जर नहीं मिलता, आप जानते हो Samsung के बॉक्स में अभी। हालांकि फोन 25 वोट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है and I wish 45 volt charger दिया होता है इस बार Samsung ने। और इस बार Samsung का ये भी कहना है ये मेड इन इंडिया होने वाला है, बॉक्स पे मेंशन भी है। और साथ में जो ये तीन केस कवर है, इसमें यूनिक क्या है, जैसे ये वाला देख रहे हैं आप, फ्लिप सूट केस कवर है, अंदर आपको ट्रांसपेरेंट कवर दिखता है और ये जो आपको दो डिजाइन पैटर्न दिख रहा है ना, ये एक्चुअली यूनिक है। डेफिनेटली आपको अलग से बाय करना पड़ेगा, बट ये साथ में आया था तो मैं दिखाता हूँ। ये यहाँ लग जाता है, इसके अंदर ये लग जाता है और ये स्मॉल वाला यहाँ पर लगेगा। और जैसे लगाएंगे एक मैसेज आता है फ्लिप केस कंटेंट अप्लाइड, और जैसे ही मैं इस पर डबल टैप करूंगा तो वही वाला पैटर्न यहाँ शो करता है एनिमेशन की फॉर्म में। और जैसे ये सेकंड वाला लगाएंगे तो फिर इसका पैटर्न शो करने लग जाता है कुछ इस तरीके से। Basically NFC smart case cover type बोल सकते हैं। हालांकि ये एनिमेशन आप नॉर्मली भी अप्लाई कर सकते हो, बट हाँ इसके साथ मतलब पूरा एक बैक कवर से डिजाइन चेंज हो जाता है इसका। और दूसरा मेरे पास है फ्लैप इको लेदर केस, ये सॉफ्ट केस है, इसको कुछ ऐसे अप्लाई करना, उसके बाद कुछ इस तरीके से दिखता है ये। और तीसरा है मेरे पास clear gadget case, transparent type है, लेकिन ये बॉटम पार्ट में, बॉटम पार्ट में आप ये देख रहे हो ये कैप बाहर आ जाती है और अलग से एक हमें ये रिंग मिलता है इसी बॉक्स में। इसको अप्लाई करके बेसिकली अलग अलग एंगल पे आप फोन को होल्ड कर सकते हो और साथ में अगर चाहे तो एज ए स्टैंड भी यूज कर सकते हैं। तो हम लोग वापस आ जाते हैं, Flip 5 की बात करते हैं। सबसे बिगर चेंज क्या दिखता है आपको फ्रंट में, जो cover display है Flip 4 के कंपैरिजन में काफी बड़ा हो चुका है। 3.4 इंच की super AMOLED 720p by 748 60 hertz display है, अंदर वाली Display 120 हर्ट्ज होगी। मैं इस फोन को मैंने थोड़ा एक्सपीरियंस किया था, आपको दिखाया था ये Display किस तरीके से है, कुछ initial features दिखाए थे। आज मैं एग्जैक्टली बताता हूँ कैसे ये वर्क करने वाला है, कौन से एप्लीकेशन एक्स्ट्रा सपोर्ट करते हैं। कुछ ऐसे इसका ऑलवेज ऑन Display शो करता है, यहाँ से अनलॉक हो जाएगा, ऊपर से स्लाइड करने पे कंट्रोल सेंटर आएगा, कुछ क्विक सेटिंग मिलते हैं एक्स्ट्रा इसमें ऐड नहीं कर सकते क्योंकि अगर मेन Display की बात करें यहाँ पर सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं ना, तो ये कंट्रोल सेंटर एक्सेस कर सकते हो, ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो, ऑटोमेटिक ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाता है। लेफ्ट स्वाइप करने पे आपको नोटिफिकेशंस दिखेंगे सारे, राइट स्वाइप करने पे जितने विजिट पेज आपने ऐड किए ये सारे दिखने वाले हैं। इनफैक्ट आप चाहो तो ऐसे पिंच करके आप सारे पेज एक साथ देख सकते हो, किसी भी पेज पे जंप कर सकते हो। और साथ में अगर मेन स्क्रीन पे आना है तो इस पार्ट से स्वाइप करते हैं तो फ्रंट मेन स्क्रीन पे आ जाएगा। आपका जो बैक जेस्चर है ना बेसिकली यहाँ कहीं से नहीं यहीं से काम करता है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैमरा एक्सेस का ऑप्शन मिल जाएगा, जाहिर सी बात है अभी बड़ी Display मिल जाती है व्यू फाइंडर की तरह, मतलब आप फोटो ले सकते हो, आप यहाँ से वीडियो, आप यहाँ से फोटो और यहाँ से पोर्ट्रेट मोड सिलेक्ट कर सकते हो। बेसिकली व्यू फाइंडर बड़ा हो गया पहले से, तो अभी ज़्यादा आसान हो जाता है भाई अपने आप की फोटो क्लिक करना यहाँ पर या फिर देखना कैसा दिख रहा हूँ। बाकी सारे कंट्रोल चाहिए तो आपको मेन Display पे आना पड़ेगा, यहाँ मिलेगा सारा कंट्रोल। आप चाहें तो डेफिनेटली कॉल कर सकते हैं यहाँ से, और साथ में ये एप्लीकेशन है जो यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है। one UI में जो एप्लीकेशन आती है उसके साथ मैंने डे टू डे लाइफ की कुछ एप्लीकेशन इंस्टॉल करी है, जैसे Flipkart, Zomato, BGMI, Amazon, Twitter, Google Pay, Telegram, Signal, ये सब आप देख रहे हैं। तो मैं देखना चाहता था फ्रंट Display पे कौन कौन सी हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। एक्चुअली आप सेटिंग में जाके मैं डार्क मोड इनेबल कर देता हूँ। ओके, ये ऑप्शन मिलता है Cover Screen ना, apps allowed to cover screen, bracket में लैप्स भी लिखा हुआ है, तो मे बी और एप्लीकेशन फ्यूचर में वर्क करने लग जाए। यहाँ से आप उन एप्लीकेशन को इनेबल या डिसेबल कर सकते हो जो सपोर्ट करेंगी। उसके बाद ये एप्लीकेशन है जो यहाँ पे शो करती है। नेटफ्लिक्स है, प्राइम नहीं है, बट यूट्यूब, व्हाट्सएप है, टेलीग्राम नहीं है, तो ऐसे काम करेगा। तो यहाँ से आप ना कीबोर्ड से रिप्लाई भी कर सकते हैं अभी यूट्यूब पे, मतलब वीडियो वगैरह जूम भी कर सकते हैं। एंड टैप एंड होल्ड करते हैं तो जो भी आपको अच्छा लग रहा है होम स्क्रीन पे बेसिकली वो आप अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा। और इनफैक्ट मैंने नोटिस किया जो एनिमेशन है ना वो स्मूथ हो चुका है पहले से, देख सकते हैं आप। और साथ में आप चाहें तो यहाँ जाकर एक्स्ट्रा विजिट ऐड कर सकते हैं जो दे रखे हैं, लाइक टाइमर वगैरह के लिए है, वॉइस रिकॉर्डिंग है, फिर आपका ये हेल्थ वगैरह के लिए।
तो कुछ ऐसा सा है। लेकिन अगर आप चाहते हैं और ज़्यादा एप्लीकेशन एक्सपीरियंस करना है फ्लिप Display पे तो एक गुड लॉक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा Samsung का।
तो I hope ये कवर Display पे क्या फीचर मिलते हैं, कैसे काम करेगा वो क्लियर हो गया होगा। बाकी बात करते हैं Z Flip 4 versus Z Flip 5 में डिफरेंस क्या है। जैसे मैंने कहा आउटर Display का साइज बड़ा हो गया, सेकंड हिंज मैकेनिज्म न्यू है, तो यहाँ पर अभी गैपलेस डिजाइन मिलता है आपको। साइड में आप देख सकते हो Flip 4 के कंपेरिजन में, तो इसकी वजह से स्लाइटली थिकनेस भी कम हुई है। पहले क्या था ना, यहाँ बैक साइड मैट फिनिश था, अभी शाइनी फिनिश हो चुका है। ग्लास है, गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन मिलने वाला है आपको। बाकी चीजें सिमिलर है, जैसे I P x eight की रेटिंग मिल जाएगी, आर्मर ग्रेड एल्यूमिनियम फ्रेम मिल जाएगा, thirty seven hundred M H battery है, सिम स्लॉट आपको एक Physical सिम मिलता है, एक ई सिम मिलता है। Inner display six point seven inch, one twenty hertz dynamic AMOLED है, एंड जो Display के कलर्स हैं ब्राइट हैं, कलर्स वगैरह काफी अच्छे आते हैं। बाकी wireless charging, reverse wireless charging, ये सब कुछ मिलने वाला है। बाकी अगर Performance और सॉफ्टवेयर की बात करें तो भाई प्रोसेसर अपग्रेड है, यहाँ पर मिलता है Snapdragon eight Gen two four Galaxy, L P D D R five RAM है, स्टोरेज को अपग्रेड किया गया, इस बार यू एफ एस 4 मिलने वाला है, एंड one UI 5 मिलेगा एंड्रॉइड 13 के साथ, 4 ईयर्स ऑफ एंड्रॉइड और 5 इयर्स ऑफ सिक्योरिटी अपडेट के साथ। और ये भी Samsung के फ्लैगशिप ग्रेड फोन की लिस्ट में आता है। सो यहाँ पर डेफिनेटली आपको one UI के सारे features मिलने वाले हैं, नोक सिक्योरिटी, Samsung वॉलेट। लेकिन हाँ, फ्लिप फोन में Samsung डेक्स का सपोर्ट नहीं मिलता। और फ्लिप फोन है, फ्लेक्स मोड मिल जाएगा, लाइक जैसे गैलरी एप्लीकेशन है, इसको ओपन किया तो फोटो ऊपर चली जाएगी, यहाँ पे फोटो इधर उधर करना आप चाहें तो इसको as a track pad kind of ये देख सकते हैं, इस तरह यूज़ कर सकते हैं। ये जो एप्लीकेशंस है सबके लिए इनेबल कर सकते हैं। साथ में आप यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन के लिए भी कोई चाहे चीज़ तो यूज़ कर सकते हैं। बाकी as a camcorder last time की तरह आप चाहे तो ऐसे भी आप वीडियो शूट कर सकते हैं। और साथ में अगर आप Samsung यूजर हैं, लाइक बड्स यूज करते हैं, वॉच यूज करते हैं, तो डेफिनेटली इकोसिस्टम के फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे आपस में सिंक होके। और अगर Performance की बात करें तो यहाँ पर मैंने थ्रोटल टेस्ट करके भी देखा, Flip 4 के कंपैरिजन में Flip 5 में ग्राफ सिमिलर देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर जो जिप स्कोर आ रहा है ना, क्योंकि एट जेन टू ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है तो जिप स्कोर थोड़ा बेटर आ रहा है। बाकी याद रखिएगा ये फ्लिप फोन है, क्योंकि भाई काफ़ी पतले होते हैं, प्लस बैटरी को डिवाइड किया होता है, सो यहाँ पर नॉर्मल जो फ़ोन होते हैं उनके कंपैरिजन में टेम्परेचर गेन थोड़ा ज़्यादा मिलता है। लेकिन एट जेन टू काफ़ी स्टेबल प्रोसेसर है। वैसे रियल लाइफ में मैं इसको और टेस्ट करूंगा तो मैं आपको चीज़ें और बेटर शेयर कर पाऊंगा। रेस्ट आपको भाई जो एनिमेशन मिलते हैं जिस चीज़ के लिए बनाया गया, अब ये कोई गेमिंग फ़ोन नहीं होता कि इसमें आप गेम खेलें, ये लाइक पॉकेट फ्रेंडली फ़ोन है और कुछ डिफरेंट एक्सपीरियंस के लिए, उन सब काम के लिए जितने टास्क है आपके ईजिली हैंडल करता है बढ़िया से। और बात करें कैमरा की, कैमरा यहाँ पे मेगापिक्सल सेम है, twelve megapixel main, twelve megapixel ultra wide, ten megapixel selfie. तो मैं इसके कैमरा रिजल्ट पे बात करता हूँ, लेकिन सबसे पहले मन में आएगा Flip 4 के कंपेरिजन में Flip 5 में कुछ इंप्रूवमेंट। तो मैंने कुछ साइड बाय साइड आपको फोटोज दिखाता हूँ। यहाँ आपको मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा because camera megapixel same है, लेकिन न्यू प्रोसेसर थोड़ा इमेज प्रोसेसिंग चेंज होगा डेफिनेटली। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे कुछ कुछ मामलों में मैंने नोटिस किया हल्का कलर साइंस चेंज हुआ, लेकिन बड़ा डिफरेंस नहीं है। इनफैक्ट वीडियो में भी मैंने नोटिस किया नॉइज हल्का कम हुआ है और लाइट कंट्रोल थोड़ा बेटर हुआ है। बाकी अगर सिर्फ Flip 5 की बात करते हैं, अगर आप Flip 4 यूजर नहीं है तो कैमरा रिजल्ट कैसे देखने को मिलते हैं, एज यूजुअल यहाँ पे जैसे Samsung का कलर साइंस आपको हल्के बोस्टेड फोटोज मिलते हैं, डिटेल्स अच्छे आ जाते हैं। और बात करें सेल्फी की तो आप सेल्फी फोटोज में दिखा दे रहा हूँ, ठीक आ जाती है फोटोज यहाँ से, लेकिन वही है जब हम मेन कैमरे से इसको फोटोज क्लिक कर सकते हैं तो अंदर वाले कैमरे से क्यों क्लिक करना, मेन कैमरे से ज्यादा डिटेल मिलेगा। तो फोटोज आपको अच्छी मिलने वाली, बट डेफिनेटली इसको एस ट्वेंटी थ्री सीरीज के कैमरा से कंपेयर मत करिएगा, वो ज्यादा फ्लैगशिप ग्रेड कैमराज है। सिंपल सी बात है, जिनको भाई फ्लिप फोल्ड एक्सपीरियंस करना होता है वो इनको लेते हैं, नहीं तो लोग नॉर्मल फोन बाय करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारा कुछ शेयर किया आपको इनिशियली जो जैसे मिला, लाइक मैंने काफी सारी चीजें आपको बताने की कोशिश की। अगर मैं इसको समरी तैयार करूं तो सबसे बड़ा चेंज है बाहर की Display, उसको कैसे यूज कर सकते हैं वो मैंने आपको शेयर किया। सेकंड Snapdragon 8 Gen 2 इसको थोड़ा रिफाइनमेंट में हेल्प करेगा। और प्राइसिंग की बात करें तो लास्ट ईयर कंपैरिजन में प्राइस बढ़ाया गया, लेकिन हाँ ये शुरू इस बार टू फिफ्टी सिक्स जीबी से होगा, पहले वन ट्वेंटी एट जीबी भी आता था, क्योंकि इस बार यू एफ एस 4 है तो टू फिफ्टी सिक्स जीबी मिनिमम होता है, Samsung की स्टोरेज है। Ninety nine thousand triple nine rupees price है इसका, ट्वेल्व थाउजेंड एक्सचेंज बोनस है, एट थाउजेंड कार्ड डिस्काउंट है। इसे अप्लाई करते हैं तो seven nine triple nine price बन जाता है। बाकी नो कॉस्ट ई एम आई वगैरह ऑफर भी है, वो सब आप चेक कर सकते हैं। आपको कैसा लगा इस बार ये चेंज, स्पेशली आउटर Display, आपका क्या ख्याल है, इस पर क्या ओपिनियन है? छोटे छोटे काम हम लोग इस बार बाहर ही कर लेंगे, शायद इसको कम ओपन करें। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।